कैसे पाँव और लोअर लेग देख के liver disease का पता लगाया जा सकता है? ऑफ कोर्स प्रॉपर डायग्नोसिस में बहुत से टेस्ट्स इन्वॉल्व हैं, लेकिन ये कुछ निशानियां बॉडी में दिखने लगती हैं अगर liver सही से काम नहीं कर रहा। इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे क्लूज मिल जाएंगे जिससे पोटेंशियल liver प्रॉब्लम का पता लगाया जा सकता है, कुछ ऐसे signs एंड symptoms के जिससे चीज़ों को नैरो डाउन करने में हेल्प होगी। पहली चीज़ है red and brown shiny dots. इसकी वजह लोअर लेग में पुअर ब्लड circulation है। ये diabetes में भी होता है क्योंकि अगर liver सही से काम नहीं कर रहा तो ऐसा नहीं हो सकता कि बाकी ऑर्गन्स भी अपने नॉर्मल स्टेट में हो। लोअर लेग और पाँव की अपीयरेंस किसी इंसान की ओवरऑल हेल्थ के बारे में बहुत सी इंफॉर्मेशन दे देती है। अगर liver सही से काम नहीं कर रहा या हार्ट सही से ब्लड पंप नहीं कर रहा तो इनकी खराबी सबसे पहले वैस्कुलर सिस्टम में जाहिर होने लगती है। ये पेरिफेरल आर्टरी डिजीज हो सकती है, क्रॉनिक वेनस इनसफिशिएंसी हो सकती है कि जिसमें दिल खून की नालियों के जरिए खून को पूरे जिस्म में से गुजारता हुआ पाँव तक ले जाता, लेकिन ये खून वापस नहीं आ पाता, क्लॉट्स बनने का खतरा बढ़ जाता और लोअर लेग में आप इसे बड़ा क्लियरली देख सकते हैं। दूसरे नंबर पे spider veins या spider nevus, ये liver सिरोसिस की सिम्टम है और ये बॉडी में बहुत ज्यादा estrogen जमा होने की निशानी है। Estrogen normally nitric oxide production के जरिए ब्लड वेसल्स को रिलैक्स करता, ब्लड फ्लो को इम्प्रूव करता है, लेकिन estrogen की ज्यादती वैस्कुलर सिस्टम को नुकसान पहुंचाती है। ब्लड क्लॉट्स और डीवीटी इसके रिस्क फैक्टर्स हैं। अगले नंबर पे हैं cracked heels. Cracked heels vitamin B3 और दूसरे omega 3 fatty acids deficiency की अलामत है, इनकी कमी से होता है। liver बाइल बनाता है और बाइल हेल्प करता है इन फैटी एसिड्स की बॉडी में एब्जॉर्प्शन में। तो यहाँ अगर बाइल प्रोडक्शन डिस्टर्ब्ड है और सिर्फ omega 3 fatty acids ही नहीं, इसमें vitamin A आ जाता है, vitamin E जो कि हेल्दी स्किन के लिए बहुत जरूरी है, फिर उसके बाद vitamin B3, in fact सारे बी विटामिन स्किन में इन्वॉल्व होते हैं। ये एंजाइम को फैक्टर के तौर पे प्रोटीन से मिल के काम करते हैं और स्किन को इम्प्रूव करते हैं। इनकी कमी स्किन को अफेक्ट करती है और यहाँ liver डायरेक्टली इन्वॉल्व होता है इनके मेटाबॉलिज्म में। अगले नंबर पे itching in the bottom of the foot, पाँव के तलवों में खारिश एक अलामत है जो liver में फ्लूइड बैकअप की वजह से हो रही है। ये बाइल हो सकता है, ये ब्लड हो सकता है। liver congested रहता है, बॉडी में histamines बिल्डअप होने लगती हैं। एक और निशानी तलवे में पेन और inflammation, इसे अक्सर प्लांटर फैशियाइटिस समझा जाता है, असल में ये liver प्रॉब्लम है। फिर उसके बाद पाँव के तलवे जलना, बर्निंग feet या hot feet, ये एक और निशानी है बैड liver की। बैड ओडर, स्मेली feet, पाँव से स्मेल आना क्योंकि liver सही से डिटॉक्सिफाई नहीं कर पा रहा बॉडी के टॉक्सिन्स को और ये सिस्टम में बैक फ्लो कर रहे हैं और ये ज़्यादा हो जाने पे स्किन से बाहर आने लगते हैं। अगर liver ख़राब है तो किडनीज भी नॉर्मल फंक्शन नहीं कर सकती, किडनीज भी इन टॉक्सिन्स को बॉडी से बाहर नहीं निकाल पाएंगी, डाइजेस्टिव सिस्टम सही से फंक्शन नहीं कर सकता। एक ऑर्गन ख़राब है तो पूरा सिस्टम congested और अनहेल्दी हो जाता है। फिर उसके बाद है pitting edema, इसमें लोअर लेग पे प्रेस करने से गड्ढा बन जाता है। ये फ्लूइड बैकअप की वजह से होता है। अगर liver प्रॉब्लम है तो बहुत कॉमन है। फिर उसके बाद toenail fungus, बॉडी में फंगस की ग्रोथ बढ़ जाती है। liver सही से काम नहीं कर रहा तो बैड फंगस की ग्रोथ बढ़ जाती है। गुड फंगस, गुड माइक्रोबायोम कम हो जाता है। बॉडी में बैड फंगस जब बढ़ जाती है तो ये बाहर आने लगती है, जिसमें आपको psoriasis, toenail fungus, dandruff ये सब देखने को मिलता है। फिर उसके बाद नेल बेड वाइट हो जाता है, ये पुअर ब्लड circulation की वजह से होता है। अब liver के ये सारे मसले होते क्यों हैं? बहुत सी चीजें। पहले नंबर पे certain medication side effects, antibiotics माजी में बहुत ज्यादा खाई हैं। फिर उसके बाद high sugar intake, cold drinks, sugar in drinks and beverages, synthetic flavours, processed foods, ये सारे केमिकल्स हैं, जहर हैं। जब ये बॉडी में जाते हैं तो liver इन्हें डिटॉक्सिफाई करता है, सारा बोझ liver पे पड़ता है। फिर उसके बाद सब्जियां कम खाना, प्रोटीन इंटेक ज्यादा होना, combined with junk food, fast food, fried Kentucky chicken, ये प्रोटीन नहीं है, ये प्रोसेस्ड प्रोटीन है। वेजिटेबल्स आपको एंटीऑक्सीडेंट्स देती हैं, एंजाइम्स मिलते हैं, फाइटो न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं जो liver के नॉर्मल फंक्शन में हेल्प करते हैं। अपना ख्याल रखिए, आपसे मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।